तेला अंगणाखी राजपाल डॉक्टर तमिल साइब संदर राजन जी एंद्रिय मंत्री परिशत के मेरे सयोगी नरेंद्र सिंजी तोमर प्रिजी कश्च रेडी जी इक्रिशेट की डारेक्टर जनरल और आनलाइन माध्यम से देश विदेश से खासकर अफ्रीकी देशों से जुड़े महानुभाव यहां उपस्तित देवियों और सज्जनों आज वसंत पंचमी का पावन परवा है आज हम ज्यान की देवी माध्य सरस्वति की पूजा करते हैं आप सभी जिस खेत्र में हैं उसका आधार ज्यान विज्यान इनोवेशन इन्मेंशन ही है और इसलिए बसंत पंचमी के दीन इस आयोजन का एक विशेश महत्य हो जाए आप सभी को गोल्डन जुबिली सेलिब्रेशन की बहुत बहुत बढ़ाई साथियों पचाज साल एक बहुत बढ़ा समय होता है और इस पचाज साल की यात्रा में जब जब जिस जिस ने जो जो योगदान दिया है बेज सभी अभिनंदन के अधिकारी है इस कारे को आगे भराने के लिए जिन जिन लोगों ने प्रयास किया है मैं उनका भी आज अभिनंदन करता हूँ ये भी अद्भूत संयोग है कि आज जब भारत अपनी आजादी के 75 वर्स का पर्म मना रहा है तो आपकी संस्ता पचास साल के इस अहम पड़ाव पर है जब भारत ने आजादी के 100 वर्स मनाएगा तो आप 75 वर्स में होंगे जैसे भारत ने अगले 25 वर्सों के लिए नए लक्ष बनाए हैं उन पर काम करना शुरू कर दिया है वैसे ही अगले 25 वर्स 61 वर्स के लिए भी उतने ही एहम है साथियों आपके पास पांच दसकों का अनुभव है इन पांच दसकों में आपने भारत सहीत दुनिया के एक बड़े हिस्से में क्रिशी खेत्र की मदद की है आपकी रिसर्च आपकी टेकनलोजी ने मुश्किल परिस्तितियों में खेती को आसान और सस्टनेबल बनाया है अभी मैंने जो टेकनलोजी डिस्पले देखा उसमें इक्री सेट के प्रयासों की सफलता नजर आती है पानी और मिट्टी का मेनेजमेंट हो क्रॉप वेराइटी और प्रोड़क्शन प्रैक्रिसेज में सुधार हो अनफार्म डाइवर्सिटी में बढ़ोत्री हो लाइश्टॉक इंटिग्रेशन हो और किसानों को मार्केट से जोड़ना हो यह होलिस्टिक एप्रोच निश्चित रुप से एग्रिकल्चर को सस्टनेबल बनाने में मदद करते हैं तेलांगणा और आंद्र प्रदेश में दालों विशेश रुप से चिकपी को लेकर इस खेत्र में जो विस्तार हुआ है उसमें आपका योगदान एहम रहा है किसानों के साथ इक्रिसेट की यही क्लॉबरेटिव एप्रोच खेती को और ससक्त करेगी समर्द करेगी आज क्लाइमेट चेंज रिसर्ट फेसिलिटी अन प्लेनेट प्रोटेक्शन और रेपीड जनरेशन एडवांस्मेंट फेसिलिटी के रूप में नई फेसिलिटीज का उद्धाटन हुआ है यह रिसर्ट फेसिलिटीज क्लाइमेट चेंज की चनोती का सामना करने में क्रिसी जगत की बहुत मदद करेंगे और आपको पता होगा बदलते हुए क्लाइमेट में हमारी एग्रिकेल्टर प्रेक्रिसिस में क्या परिवरता लाने चाहिए उसी प्रकार से भारत ने लास्ट एक बहुत बड़ा इनिसेटिव लिया है कि क्लाइमेट चेंज के कान जो परिस्तिया पैदा हुई है नेचरल कलेमिटी जाती है उसमें मानव मृत्यू की चर्चा तो सामने आती है लेकिन इन्फ्रास्ट्रेक्टर का जो नुक्षान होता है वो पूरी व्यवस्ताओं को चर्मरा देता है और इसलिए भारत सरकार ने क्लाइमेट रिजिस्ट्रेंस वाले इन्फ्रास्ट्रेक्टर के लिए उस पर चिंतन मनन और योजनाय बनाने के लिए ग्लोबल लेवल के इस्ट्रिटूट को जन्म दिया है आज वैसा ही ये काम इस एग्रिकल्चर सेक्टर के लिए हो रहा है आप सब अभिनन्दन के अधिकारी हैं साथियों क्लाइमेट चेंज वैसों तो दुनिया की हर आबादी को प्रभावित करता है लेकिन इसे सबसे ज़्यादा प्रभावित लोग वो होते हैं जो समाज के आखरी पाइदान पर होते हैं जिनके पास रिसोर्सिस की कमी है जो विकास की सीडी में उपर चर्विने के लिए मेहनत कर रहे हैं इन में बड़ी संख्या में हमारे छोटे किसान है और भारत में 80-85 प्रतिशत किसान छोटे किसान है हमारे छोटे किसान क्लाइमेट चेंज की बात उनके लिए बहुत बड़ा संकट बन जाती है इसलिए भारत ने क्लाइमेट चैलेंज से निपटने के लिए दुनिया से इस पर विशेश ज्यान देने का आगरे किया है भारत ने 2070 तक 2070 तक नेट जीरो का टार्गेट तो रखाई है हमने लाइफ, लाइफ मिशन, लाइफ स्टाइल फॉर एंवार्मेंट इस लाइफ मिशन की जरूत को भी हाईलाइट किया है उसी प्रकार से प्रो प्लैनेट पीपल प्रो प्लैनेट पीपल एक ऐसा मूवमेंट है जो क्लाइमेट चैलेंज से निपट्डे के लिए हर कम्यूनिटी को, हर इंडिवीजल को क्लाइमेट रिस्पॉंसिबिलिटी से जोडता है ये सिर्फ बातों तक सिमित नहीं है बलकि भारत सरकार के एक्शन्स में भी ये रिफ्लेक्ट होता है बीते सालों के प्रयासों को आगे बढ़ाते हुए इस साल के बजेट में क्लाइमेट एक्शन को बहुत अधिक प्रात्मिक्ता दी गई है ये बजेट हर स्तर पर हर सेक्टर में ग्रीन फ्यूचर के भारत के कमिट्मेंट्स को प्रोसाइट करने वाला है साथियों क्लाइमेट और दूसरे फेक्टर्स के कारण भारत की एग्रिकल्चर के सामने जो छुदोतिया है उनसे निपटने में भारत के प्रयासों से आप सभी एक्सपर्ट, साइंटिस्ट, टेक्डिशन्स बलिभाती परिचीत है आप में से जादा तर लोग ये भी जानते हैं कि भारत में फिप्टीन एग्रो क्लाइमेट जोन्स हैं हमारे यहां वसंद, ग्रिस्ब, वर्षा, शरत, हैमन्त और शिशिर ये छे रुतिये भी होती हैं यानि हमारे पास एग्रिकल्चर से जुड़ा बहुत विवित्ता भरा और बहुत प्राचीन अनुभव है इस अनुभव का लाप विश्व के अन्य देशों को भी मिले इसके लिए इक्रिसेट जैसे संसाओं को भी अपने प्रयास बढ़ाने होंगे आज हम देश के करीब एक सो सतर डिस्टिक्ट में ड्राउट प्रूफिंग के समाधान दे रहे हैं क्लाइमेट चैलेंज से अपने किसानों को बचाने के लिए हमारा फोकस बैक टू बेसिक और मार्च टू फूचर दोनों के फ्यूजन पर है हमारा फोकस देश के उन 80% से अधिक छोटे किसानों पर है जिनको हमारी सबसे अधिक जरूरत है इस बजेट में भी आपने नोट किया होगा कि नेचरल फार्मिंग और डिजिटल एग्रिकल्चर पर अभूत पर बल देया गया है एक तरफ हम मिलेट्स मोटे अनाज का दायरा बढाने पर फोकस कर रहे हैं केमिकल फ्री खेती पर बल दे रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ सोलर पंप से लेकर किसान ड्रोन्स तक की खेती में आधुनिक टेकलोलोजी को प्रुच्साहिट कर रहे हैं आज़ादी के अमरितकाल यानि आने वाले 25 वर्ष के लिए एग्रिकल्चर ग्रोथ के लिए हमारे वीजन का ये बहुत अहम हिस्सा है साथियों बदलते हुए भारत का एक महत्वपूर्पक्ष है डिजिटल एग्रिकल्चर ये हमारा फ्यूचर है और इसमें भारत के टैलेंटेड युवा बहुत बहतरिन काम कर सकते हैं डिजिटल टेकलोलोजी से कैसे हम किसान को एमपावर कर सकते हैं इसके लिए भारत में प्रयाश निरंतर बढ़ रहे हैं क्रॉप एसेस्मेंट हो लैंड रिकॉर्ड का डिजिटाइजेशन हो ड्रोन के माध्यम से इंसेक्टिसेड्स और नूट्रिन्स की स्प्रेइंग हो किसानों को सस्ती और हाइट टेक्स सर्विस देने के लिए एग्रिकल्चर रिसर्च से जुड़े इको सिस्टिम्स और प्राइवेट एग्रिटेक प्लेयर्स के साथ मिलकर के काम हो रहा है सीन्चाई के अभाव वाले इलाकों में किसानों को बहतर बीच ज्यादा पैदावर पानी के मनेजमेंट को लेकर आई सी ए आर और एक्री सेड की पार्टर्शिप सफल रही है इस सक्सेस को डिजिटल एग्रिकल्चर में भी विस्तार दिया जा सकता है साथियों आज हादी के अमरित काल में हम हायर एग्रिकल्चर ग्रोथ पर फोकस के साथ ही इंक्लूजिव ग्रोथ को भी प्राथ्फिक्ता दे रहे हैं आप सब जानते हैं कि कृसी के खेत्र में महिलाओं का योगदान बहुत एहम है उन्हें सब प्रकार के मदद देने के लिए स्वयम सहायता समों के माद्दम से भी प्रयास किया जा रहा है खेती में देश की एक बहुत बड़ी आबादी को गरीब से बहार निकाल कर बहतर लाइट स्टाइल की तरब ले जाने का पोटेंशल है यह अम्रितकाल कठीन बोगोलिक परिस्थित्यों में खेती करने वाले किसानों को कठीनाईयों से बहार निकालने के नए माद्दम भी मुहया कराएगा हमने देखा है सिंचाई के अभाव में देश का एक बहुत बड़ा हिस्सा ग्रीन रिवल्यूशन का हिस्सा नहीं बन पाया था अब हम दोहरी रणनीती पर काम कर रहे हैं एक तरफ हम वाटर कंजर्वर्शन के माद्दम से मद्दियों को जोड़कर एक बड़े खेत्र को इरिगेशन के दाइरे में ला रहे हैं और अभी जब मैं प्रारब में यहां की सारे एक्षिवमेंट्स को देख रहा था तो उसमें बुंदेल खंड में किस प्रकार से पानी के प्रभंधन को और पर ड्रॉप मौर कॉप के मिशन को सफल करने के लिए कैसे सफलता पाई है उसका विस्तार से वरनन मेरे सामने साइंटिस्ट कर रहे थे वहीं दूसरी तरफ हम कम सिंचित छेत्रों में बॉटर यूज एफिशन्सी बढ़ाने के लिए माइक्रो इरिगेशन पर जोड दे रहे हैं जिन फसलों को पानी की जरुवत कम होती है और जो पानी की कमी से प्रभावित नहीं होती उन्हें भी आदुनिक वराइटी के विकास से पोच्छान दिया जा रहा है खाने के तेल में आत्मन निर्फरता के लिए जो नेशनल मिशन हमने शुरू किया है वो भी हमारी नई एप्रोच को दिखाता है आने वाले पांच सालों में हमारा लक्ष पाम ओईल एरिया में साड़े छे लाग हेक्टर की वृद्धी करने का है इसके लिए भारत सरकार किसानों को हर स्तर पर मदद दे रहा है तेलंगना और आंधर प्रदेश के किसानों के लिए भी ये मिशन बहुत लापकारी होगा मुझे बताया गया है कि तेलंगना के किसानों ने पाम ओईल की प्रांटेशन से जुड़े बड़े लक्ष रखे हैं उनको सपोर्ट करने के लिए केंद्र सरकार हर संभव सहायता देगी साथियों पिछले कुछ वर्षों में भारत में पोस्ट हार्वेस इंफ्रस्टेक्टर को भी मजबूत किया गया है हाल के वर्षों में 35 मिलियन टन की कोल्ड चेंज स्टोरेज केपिसिटी तयार की गई है सरकार ने जो एक लाग करोड रुपिय का एग्रिकल्चर इंफ्रस्टेक्टर फंड बनाया है उसकी वज़े से भी पोस्ट हार्वेस इंफ्रस्टरक्टर का तेजी से विकांस हुआ है आज भारत में हम एप्पियोज और एग्रिकल्चर वेल्यू चेंड के निर्मान पर भी बहुत फोकस कर रहे हैं देश के छोटे किसानों को हजारों एप्पियोज में संगढ़ित करके हम उन्हें एक जागरूख और बड़ी मार्केट फोर्स बनाना चाहते हैं साथियों भारत के सेमी एरिड खेत्रों में काम करने का इकली सेड के पास एक रीच एक्सप्रियंस है इसलिए सेमी एरिड खेत्रों के लिए हमें मिलकर किसानों को जोड़कर सस्टेनेवल और डाइवर्सिफाइड प्रोड़क्शन सिस्टिम का निलमान करना होगा अपने अनुभवों को इस्ट और साउथ अफ्रिका के देशों के साथ सेर करने के लिए एक्सेज प्रोग्रेम भी शुरू किया जा सकता है हमारा लक्षा सिर्फ अनाज का प्रोड़क्शन बढ़ाना ही नहीं है आज भारत के पास सरप्रस फूर्ड ग्रेन है जिसके दम पर हम दुनिया का इतना बड़ा फूर्ड सिकुरिटी प्रोग्रेम चला रहे हैं अब हम फूर्ड सिकुरिटी के साथ साथ नुट्रेशन सिकुरिटी पर फोकस कर रहे हैं इसी वीजन के साथ बिते साथ सालों में हमने अनेक बायो फूर्टिफाइड वेराइटी का विकास किया है अब अपनी खेती को डावर्शिपाइड करने के लिए अपने सुखा प्रभाविक छेत्रों में अधिक उत्पादन के लिए बिमारियों और कीटों से अधिक सुरक्षा देने वाली रिजिलियन्ट वराइटी पर हमें जादा से जादा काम करना है साथियों इक्रिसेट, आईसी आर और एग्रिकल्टर उनिवर्सिटी के साथ मिलकर एक और इनिसेटिव पर काम कर सकता है ये खेत्र हैं बायो फ्यूल का आप तो स्वीट स्वर्गम उस पर काम करते रहे हैं आप ऐसे भी तैयार कर सकते हैं जिससे सुखा प्रभावित किसान या कन जमीन वाले किसान अधिक बायो फ्यूल देने वाली फसले उगा सकें बीजों की प्रभावी डिलिवरी कैसे हो उनके प्रती विश्वास कैसे पैदा हो इसको लेकर भी मिलकम हम सब को साथ मिलकर के काम करने की जरूरत है साथ क्यों मेरा विश्वास है कि आप जैसे इनोवेटिव मैंड की मदद से पीपल्स पार्टिसिपरसन से और सोसाइटी के कमिटमेंट से हम एग्रिकल्चर से जुड़ी तमाम चुनोतियों पर विजय प्राप्त कर पाएंगे भारत और दुनिया के किसानों का जीवन बहतर बनाने में आप ज्यादा समर्थ हो बहतर से बहतर टेक्नोलोजिकल सॉलूशन देते रहें इसी कामना के साथ एक बार फिर इक्रिशेट को इस महत्वपूर्ण पड़ाव पर उनके भव्य बुद्काल का अभिनंदन करते हुए उजवल भविश की कामना करते हुए देश के किसानों की आन, बान, शान के रुपे आपका ये पुर्शार्त काम आए इसलिए मेरी बहुत-बहुत सुबकामना है बहुत-बहुत बदाई धन्यवार साथ्यों, बदलते हुए भारत का एक महत्वपूर्ण पक्ष है डिजिटल एग्रिकल्चर ये हमारा फ्यूचर है और इसमें भारत के टैलेंटेड युवा बहुत बहतरिन काम कर सकते हैं डिजिटल टेक्नलोजी से कैसे हम किसान को एमपावर कर सकते हैं इसके लिए भारत में प्रयास निरंतर बढ़ रहे हैं क्रॉप एसेस्मेंट हो लैंड रिकॉर्ड का डिजिटाइजेशन हो ड्रोन के माध्यम से इंसेक्टिसेड्स और नूट्रिन्स की स्प्रेइंग हो ऐसी अनेक सर्विसिज में टेक्नलोजी का उप्योग, आर्टिफिशल इंटलिजन्स का उप्योग बढ़ाया जा रहा है किसानों को सस्ती और हाइट टेक्स सर्विस देने के लिए एग्रिकल्चर रिसर्च से जुड़े इकोसिस्टिम्स और प्राइवेट एग्रिटेक्ट प्लेयर्स के साथ मिलकर के काम हो रहा है सीन्चाई के अभाव वाली इलाकों में किसानों को बहतर बीच ज्यादा पैदावर पानी के मनेजमेंट को लेकर आईसी ए आर और इक्री सेट की पार्टर्शिप सफल रही है इस सक्सेस को डिजिटल एग्रिकल्चर में भी विस्तार दिया जा सकता है साथियों क्लाइमेट और दूसरे फेक्टर्श के कारण भारत की एग्रिकल्चर के सामने जो चुदोतिया है उनसे निपटने में भारत के प्रयासों से आप सभी एक्सपर्ट, साइंटिस्ट, टेक्निशन्स भलिभाती परिचीत है आप में से जादा तर लोग ये भी जानते हैं कि भारत में फिप्टीन एग्रो क्लाइमेट जोन्स है हमारे यहां पसंद, ग्रिस्ब, वर्षा, शरत, हैमन्त और शिशिर ये छे रुतिये भी होती है यानि हमारे पास एग्रिकल्चर से जुड़ा बहुत विविदता भरा और बहुत प्राचीन अनुभव है इस अनुभव का लाप विश्व के अन्य देशों को भी मिले इसके लिए इक्रिसेट जैसे संसाओं को भी अपने प्रयास बढ़ाने होंगे आज हम देश के करीब 170 डिस्टिक्स में ड्राउट प्रुफिंग के समाधान दे रहे हैं क्लाइमेट चैलेंज से अपने किसानों को बचाने के लिए हमारा फोकस बैक टू बेसिक और मार्च टू फ्यूचर दोनों के फ्यूजन पर है हमारा फोकस देश के उन 80 प्रतिसत से अधिक छोटे किसानों पर है जिन को हमारी सबसे अधिक जरूरत है इस बजेट में भी आपने नोट किया होगा कि नेचरल फार्मिंग और डिजिटल एग्रिकल्चर पर अभूत पर वह बल देया गया है एक तरफ हम मिलेट्स मोटे अनाज का दायरा बढ़ाने पर फोकस कर रहे हैं केमिकल फ्री खेती पर बल दे रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ सोलर पंप से लेकर किसान ड्रोन्स तक की खेती में आदुनिक टेकलोलोजी को प्रोचाइट कर रहे हैं आज़ादी के अमरित काल यानि आने वाले 25 वर्ष के लिए एग्रिकल्चर ग्रोथ के लिए हमारे वीजन का ये बहुत अहम हिस्सा है साथियों क्लाइमेट चेंज वैसों तो दुनिया की हर आबादी को प्रभावित करता है लेकिन इसे सबसे ज़्यादा प्रभावित लोग वो होते हैं जो समाज के आखरी पायदान पर होते हैं जिनके पास रिसोर्सिस की कमी है जो विकास की सीडी में उपर चरज़ने के लिए मेहनत कर रहे हैं इनमें बड़ी संख्या में हमारे छोटे किसान है और भारत में 80-85 प्रतिशत किसान छोटे किसान है हमारे छोटे किसान क्लाइमेट चेंज की बात उनके लिए बहुत बड़ा संकट बन जाती है इसलिए भारत ने क्लाइमेट चैलेंज से निपटने के लिए दुनिया से इस पर विशेज ज्यान देने का आगरे किया है भारत ने 2070 तक 2070 तक नेट जीरो का टारगेट तो रखाई है हमने लाइफ लाइफ मिशन लाइफ स्टाइल और एंवार्मेंट इस लाइफ मिशन की जरूद को भी हाईलाइट किया है उसी प्रकार से प्रो प्लेनेट पीपल प्रो प्लेनिक पीपल एक ऐसा मूवमेंट है जो क्लाइमेट चैलेंज से निपटने के लिए हर कॉम्यूनिटी को हर इंडिवीजियल को क्लाइमेट रिस्पॉंसिबिलिटी से जोड़ता है यह सिर्फ बातों तक सिमित नहीं है बल्कि भारत सरकार के एक्शन्स में भी यह रिफ्लेक्ट होता है बीते सालों के प्रयासों को आगे बढ़ाते हुए इस साल के बजेट में क्लाइमेट एक्शन को बहुत अधिक प्रात्मिक्ता दी गई है यह बजेट हर स्तर पर हर सेक्टर में ग्रीन फ्यूचर के भारत के कमिटमेंट्स को प्रोसाइक करने वाला है